हेलो एंड welcome दोस्तों, सेहत की बात में आज हम एक ऐसी प्रॉब्लम के बारे में बात करने वाले हैं जिसमें आपको सांस लेने में दिक्कत होती है, नाक बंद रहती है या इस वजह से आपको रातों की नींद आपकी जो है वो उड़ गई है। तो हम बात करने वाले हैं साइनस के बारे में। जी हाँ, आप सही जगह पर हैं। अगर आपको ये दिक्कत है तो हम आपको बताएंगे कि साइनस क्या होता है और हम क्या ऐसी गलतियां कर बैठते हैं जिस वजह से साइनस को हम सालों तक ठीक नहीं कर पाते हैं। तो आप देख रहे हैं NBT Life और मैं हूं आपकी दोस्त सोनम। तो साइनस बेसिकली जो चीज़ होती है वो ये होता है कि जो आपके अंदर जमी गंदगी है, आपके अंदर जमा जो म्यूकस है, उसके कारण आपको साइनस की दिक्कत होती है। इसमें आपको सिर दर्द रहता है, चेहरे पर दर्द रहता है, छींकें आने लगती हैं, नाक बंद हो जाती है, सांस अच्छे से आप नहीं ले पाते हैं। इसका मतलब ये है कि आपका जो रेस्पिरेटरी ट्रैक है, यानी कि छाती की जो नली है, उसमें गंदगी जमा हो गई है। तो जिसका मेन कारण है अनहेल्दी फूड। दूसरी गलती जो हम करते हैं वो करते हैं हम दवाइयाँ खा लेते हैं और दवाइयों से इसे दबा देते हैं। कुछ देर तक तो ये आराम ज़रूर करती हैं, लेकिन ज़िंदगी भर आपको ये इस प्रॉब्लम में जकड़ लेती हैं। अब आप इसे कैसे रिवर्स कर सकते हैं, ये एक बहुत अहम सवाल है। तो पहला स्टेप इसे रिवर्स करने के लिए हमको करना है वो है डेड फूड को रिप्लेस कर देना है फ्रेश और नेचुरल फूड की तरफ। जैसे कि आप इस्तेमाल कर सकते हैं हरी सब्जियां, ताज़े फ्रूट, ताज़े जूस। साथ ही आप जो फ्रेश मिल्क है वो भी कंज्यूम कीजिए, टेट्रा पैक्स को छोड़ दीजिए। वहीं दूसरी कैटेगरी है रिफाइंड फूड की, जिसमें सफ़ेद चावल, बिना चोकर वाला आटा, सफ़ेद चीनी, तेल और तेल से बनी हुई चीज़ें, मैदा और ये सभी फूड जो होते हैं आपकी आंतों में चिपक जाते हैं, जिससे म्यूकस बनने लगता है। इसकी जगह आपको खाने चाहिए होलसम फूड्स, जैसे कि ब्राउन राइस, चोकर के साथ वाला आटा, खजूर या गुड़, यानी कि आप चीनी को रिप्लेस कर सकते हैं। तीसरा कारण है इसका जो एनिमल बेस्ड फूड होते हैं वो हम खाते हैं, उसकी जगह पर हम खा सकते हैं प्लांट बेस्ड फूड। इससे भी आपको काफ़ी मदद मिल सकती है। जो गंदगी आपकी रेस्पिरेटरी सिस्टम में चिपक जाती है वो कम होने लगती है। वहीं वाटर पुअर फूड्स जो हैं वो भी म्यूकस का बनने का सबसे बड़ा कारण होता है। इसी वजह से आपको वो फूड्स लेने चाहिए जिनमें लिक्विड की मात्रा ज़्यादा हो, यानी कि वाटर रिच फूड्स आप ले सकते हैं। जैसे आप फ्रेश जूस लीजिए, फल लीजिए, सब्जियां लीजिए, सलाद में आप खीरा खाइए, वो सारी चीज़ें लीजिए जिनमें अच्छा लिक्विड हो। तो चलिए कुछ टिप्स आपको देते हैं जो आपकी लाइफस्टाइल की वजह से भी ये कम कर सकता है। जैसे कि खुली हवा में आपको ब्रिस्क वॉक करना चाहिए, जिससे कि आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम जो है वो मदद कर सके आपके म्यूकस को बाहर निकालने में। अगर ताज़ी हवा आपके अंदर जाएगी तो गंदगी बाहर आने में थोड़ा इजी हो जाएगा। वहीं विटामिन डी आपको लेना चाहिए, 10 से 15 मिनट आप धूप ले सकते हैं।
और चलिए आपको चलते चलते एक रेमेडी भी बता देते हैं। अगर आप घर पर ही इसे ठीक करना चाहते हैं तो टू टेबल स्पून आपको लेना है जीरा। जीरे को आप अच्छे से पैन पर भून लीजिए, फिर इसे पीस लीजिए और इसमें एक चम्मच शहद मिला लीजिए। इसके बाद आप इसे दिन में दो से तीन बार ले सकते हैं, खाना खाने के बाद भी, खाना खाने के पहले भी। तो ये तो थी एक छोटी सी रेमेडी जिससे आप अपने साइनस की प्रॉब्लम को कम कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं सेहत की बात में इस टॉपिक पर दी हुई जानकारी आपके कहीं ना कहीं काम आई होगी। अगर ऐसा है तो हमें कमेंट सेक्शन में लिखिए, या फिर कोई और टॉपिक आप जानना चाहते हैं तो उस बारे में भी हम वीडियो बनाएंगे। पसंद आई हो वीडियो तो हमारे चैनल NBT Life को सब्सक्राइब कर दीजिएगा and do not forget to hit the bell icon.